ओम शांति। Aaj Ka purusharth. शरीर में कष्ट आते हैं, बीमारियां भी हो जाती हैं, कहीं चोट लग जाती है, कभी कुछ अनहोनी घटना हो जाती है। हमें ज्ञान स्वरूप होकर ऐसी बातों को पार करना है। बीमारियों के समय, दुख के समय, दोनों अलग चीज हैं। बीमारियों में पेन होता है, उसे पेन कहते हैं, दुख से भी कहते हैं, पीड़ा कहते हैं। लेकिन दुख एक अलग भी चीज़ है। संबंध अच्छे न चल रहे हों, कोई बुरा व्यवहार करता हो, हमारी मानसिक स्थिति बिगड़ जाती हो, तो लोग कहने लगते हैं मैं बहुत दुखी हूँ। इन दोनों ही परिस्थितियों में हम आत्मिक स्वरूप के अभ्यास पर ध्यान देंगे। हमारा आत्मिक स्वरूप का अभ्यास हमें अनुभव कराएगा, पीड़ा हो ही नहीं रही है। चोट भी लग गई, पीड़ा अति कम है, क्योंकि आत्मा की शक्ति उस पीड़ा को हील करने लगेगी, उसका उपचार करने लगेगी। तो एक बहुत बड़ी चीज है हमारी आत्मिक दृष्टि, हमारा स्वमान, हमारी आत्मिक स्थिति। मैं आत्मा इस देह से अलग हूँ, ये न्यारापन फील करें। कोई भी बीमारी आपको है, आप ये अभ्यास बहुत करें। मैं आत्मा हूँ, इस देह की मालिक हूँ, इसका असर मुझ पे नहीं आ सकता, मेरा असर इस पर जाएगा। मैं बहुत शक्तिशाली हूँ, संपूर्ण पवित्र हूँ। तो पवित्र वाइब्रेशंस आपके जाएंगे पेन को या बीमारी को, और इससे बीमारियों के उपचार में बहुत ज़्यादा मदद मिलती रहेगी। ये अभ्यास सभी को करना है। दुख आते हैं जीवन में, दुखों को स्वीकार तो करना ही पड़ता है, क्योंकि ये कर्मों का खेल चल रहा है। दुखों की लहर संसार में बहुत ज़्यादा है। कहीं-कहीं तो दुखों के पहाड़ गिर रहे हैं, जहाँ युद्ध हो रहे हैं, जहाँ अर्थक्वेक्स हो रही हैं, दुखों के पहाड़ गिर रहे हैं। लेकिन हमें याद रखना है, मैं प्रकृति की मालिक हूँ, मैं तो सुखों की दाता हूँ, मुझे तो सबको सुख देना है, मुझे तो सबका कल्याण करना है। हम इन गुड फीलिंग्स में रहेंगे तो अपने दुख बहुत कम हो जाएंगे। मनुष्य खाली होता है, ज़्यादा सेंसिटिव होता है, तो हर दुख को अपने ऊपर ले लेता है, अंदर प्रवेश करा देता है, और फिर वो दुख पीड़ा भी देने लगता है। मानसिक असर भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। ज्ञान और योग तो पूरी तरह समाप्त हो जाते हैं। मनुष्य यही कहने लगता है मैं तो बहुत दुखी हूँ। लेकिन सवेरे उठकर हमेशा ये अभ्यास करना है, मैं आत्मा सुख स्वरूप हूँ, मैं आत्मा बहुत शक्तिशाली हूँ, मैं बहुत सुखी हूँ, बहुत पवित्र हूँ, बहुत शक्तिशाली हूँ। ये खेल तो थोड़े दिनों का बचा है, चाहे शारीरिक पीड़ा हो चाहे कोई दुख हो, ये तो अब समाप्त हो रहे हैं, इनके समाप्त होने का समय आ गया है। तो ग्लोब के ऊपर बैठकर सभी को सकाश दिया करें, दो दो मिनट, तीन तीन मिनट। मैं आत्मा मास्टर सुखदाता, सुखों का भंडार, सुख स्वरूप हूँ। बाबा मेरे सिर के ऊपर छत्र छाया है और मेरे सुखों के वाइब्रेशंस चारों ओर फैल रहे हैं। तो दूसरों का दुख भी समाप्त होगा, अपने दुख भी समाप्त होंगे, बहुत बड़ी मदद मिल जाएगी। साथ साथ अपने योग बल को बढ़ाते चलें, क्योंकि हमारी योग अग्नि में जो ये विकर्म हैं जिनके कारण कष्ट आ रहे हैं लोगों को, वो नष्ट होते जाएंगे। सभी को ये ज्ञात रहे, अब हम विनाश के समय के बहुत समीप आ गए हैं। हम विनाश काल में एक्चुअली प्रवेश कर चुके हैं। लोग सोचते हैं विनाश तो रातों रात हो जाएगा, ऐसा नहीं हुआ करता है। तो जब ये समय आता है तो अंदर के सभी विकर्म एक्टिव हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें विदाई लेनी है, वो जागृत हो जाते हैं। योग अग्नि में हम उनको जलाते रहेंगे तो सब कुछ ठीक होता जाएगा और हमारी स्थिति, हमारी लाइन क्लियर होती जाएगी, हम सुख स्वरूप बन जाएंगे और फिर गीत गाएंगे, वाह ड्रामा वाह, वाह बाबा वाह। ओम शांति।